बेक के बाद आपका स्वागत हैं स्मार्ट सिटी धर्मशाला में ग्रिट कनेक्टिविटी रूफ सोलर पावर प्लांट योजना के अंतरगत 342 किलो वाट बिजली का उत्पादन किया जाएगा इसके लिए शहर के चार स्थानों में सोलर पावर प्लांट स्तापिट किये जाएंगे इन में क्षेतरी चिकित साले धर्मशाला हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड कार्याले खेल विभाग का इंडोर स्टेडियम वा सामुधाइक भवन कोतावली बजार शामिल है बिजली बोर्ड से बिजली खरीदने की बजाए अपने कार्याले की छट के सौर सिस्टम से तयार होने वाले बिजली से चारों कार्याले चलेंगे स्मार्ट सीटी धर्मशला प्रोजेक्ट के तहट ग्रीड सोलर पावर प्लांट योसना के अंतिगरत 342 किलोबाट बिजली का उतपादन किया जाएगा इसके लिए शेहर के चाय स्थानों में सोलर पावर प्लांट स्तापित कर दिये गये हैं इन्वेक्षित्री चिकिस्ताले धर्मशला हिमाचनपदी स्कूल चिक्षा बोर्ड कार्याले खेल विबाक का इंडोर स्टेडियम बोस्ता मुदायक बवन कोत वाली बाजाय स्वामिल है बिजली खरिदने की बजाये अपने कायाले की छट के 60 सिस्टम से तयार होने वाले बिजली से चार कारयाले चलेंगे Samart City Limited के तहत पहला है साकारया है जिसके बाद स्मार्ट सिटी में सीर से बिज़ली को त्यार कर काम का चलाया जाएगा इसे हाइट्रों पावर प्रोजेक्ट की बिज़ली की भी बचत हो सकेगी साथ ही कार्यालियों को बिजली बिल्का बुकतान भी नहीं करना पड़ेगा उक्तुलर सिस्टम को शहर में बनाने के लिए एक दस्मिल पांच नोक डोक टी राष्टी का बजट खर्च किया गया है स्मार्ट सिटी लिम्टेट दर्मशाला के निदेसिक एवन नगर निग्म दर्मशाला के महापोर देविंदर जगी ने बताया कि दर्मशाला शहर में चार मेताबून बबनों में सोलर सिस्टम का करेब पूरा कर लिया गया है और शिमला को पत्लिक दिया है कि जिससे बहुत बिदुत उत्पादश चूर कर दिया जाएगा पेनल लगाना शूरू स्मार्ट सिकी प्रोजेक्ट में कॉम्पोनेंट था इसमें सोलर टॉप रूफ लगानी थी जो कि सवर कारी बि출 पर पहले लगानी थी तो सरवे किया गया तो पहले चार बिक इसमें लिए है जो की स्पोर्स होस्टल है वहाँ पे और एजुकेशन बोर्ड, जोनल हॉस्पिल धर्मशाला और कॉम्मिनेटी हो धर्मशाला इस पे इसका टेंडर लगा था जो जिसका की लगवक डेट ग्रोर का टेंडर था ये और ये चारों बेडिंग पे सॉलर टॉप पैनल लग चुकी है इसमें और इनकी 342 किलोवाट की इनकी नर्जी थी इसमें और ये सारी चारों बेडिंग पर ये त्यार हो चुका है और बिजली बोर्ड से जो अभी थोड़ी सी रहेगी है शिमला से होनी है उसके बाद ये शुरू हो जाएगी सारे और इस सोलर पैनल वहाँ पर लग या तो मुझे रखता बिल्कुल वह जीरो हो जाएगा हमका और ये बहुत बड़िया अग्लार्मर की स्कीम है और फ्यूचर में हम और भी सरकारी जो बिल्टिंग उन्पे भी लगाने जा रहे है जिससे विजली का खर्चा जो सरकारी भाएग य हिमाचल परदी स्कूल सिक्सा बोर्ड के अधिक्ष डॉक्टर शूरे स्टोनी ने बताया कि स्मार सिटी के अंदर जो कारे हो रहे हैं वे बहुत अच्या कारे हो रहे हैं और ग्रीन एनरजी को इसमें टेप करके ये सारे कारे कर रहे हैं उन्होंने बताया कि शिक्षा बोर पर दिये हैं तो इसमें काफी कमी आएगी और साथ ही हम ग्रीन अनेर्जी को टैप कर पाएंगे सोलर पैनल लगने से ये फाइदा इस परकार से होगा नमबर एक जो भारी वरकम बिल आता था इलेक्टिसिटी का उसमें बहुत कमी आएगी ये जो सोलर पैनल सिक्षा बोर्ड को उपलबध करवाया जाएगा ये सो वाट का है तो अभी जुराई महिने की बात करें तो जो बिल दिया है बिजली का वो एक लाख सतर हजार पांसो तेरा रपै ऐसा बिल दिया है तो गुल में लाख के लाखों में बिल हमारा चला जाता है वर्ष वर तो इसमें बहुत कमी आएगी और दूसरा फाइदा ये होगा कि ग्रीन अनरजी सही से टैप होगी और ये सास्वत अनरजी है सस्टेंड अनरजी है एक दम से उब्लब्द होने वाली अनरजी है तो ये बहुत ही अच्छा काम स्मार्ट सिटी के अंतर किया देगा है